सत श्री अकाल, नमस्ते आदाब दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं आप सब लोग ठीक ठाक होंगे। दोस्तों, जब मैं पहली बार Saudi arab आया था तो मुझको क्या-क्या परेशानी आई और किस तरीके से मुझको क्या-क्या सुविधाएं मिली एक कंपनी में जाने की या ट्रांसपोर्ट कंपनी में आने का मुझको क्या फ़ायदा या नुकसान हुआ, आज उसी के ऊपर हम लोग बात करने वाले हैं। तो नए लोग जितने भी Saudi arab आना चाहते हैं या आ रहे हैं, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करें। मैं एक एक चीज़ आपको बताऊंगा, मेरा कितना पैसा लगा, किस तरह मैं फ़्लाइट में आया, मेरा पहला दिन कैसे गया, मेडिकल कैसे हुआ और लाइसेंस कैसे बना, ये सब चीज़ मैं आपको आज बताने वाला हूँ। तो दोस्तों देर ना करते शुरू करते हैं आज की वीडियो। दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं एजेंट की। जो मेरा एजेंट था वो पंजाब से था, मैं उत्तराखंड में रहता हूँ। पंजाब में जब मेरा वीज़ा लगा तो एजेंट ने मेरे को पहले ही बोल दिया था कि पहले आपको अपना वीज़ा चेक करवाना है, उसके बाद सारी पेमेंट देनी है। दोस्तों जब मेरा वीज़ा आया तो मुझको ऑनलाइन चेक करना भी नहीं आता था, क्योंकि उस टाइम पे इतनी ज़्यादा नॉलेज नहीं थी। तो मैंने क्या किया, अपना वीज़ा आया, वीज़े के बाद पेमेंट दी। पेमेंट के बाद जो मेरे एजेंट ने मेरे को बोला कि आपको मुंबई जाना है, क्योंकि मेन एजेंट मुंबई का था, आपको पासपोर्ट और टिकट उसी के पास से मिलेगी। तो उसने मुझको ट्रेन का टिकट दिया। मैं ट्रेन में बैठ के मुंबई पहुंचा। मुंबई पहुंचने के बाद एजेंट के ऑफिस में गया, वहां पर उसने मेरा स्किल टेस्ट करवाया, यानी कि मेरे को भेजा एक सेंटर में, जहां पर उन्होंने मेरे से ट्रक रिवर्स करवा के देखा और मुझको एक सर्टिफिकेट बना के दिया और एक मेरी वीडियो भी बनाई रिवर्स करते हुए। तो जब वो दो चीज़ें मैं एजेंट के पास वापस लेकर गया तो उसने वो सब देखा और जो वो सीडी की वीडियो बनाई गई थी वो मेरी कंपनी को सेंड की और उसके बाद उसने मुझे टिकट और पासपोर्ट दे दिया। दोस्तों दूसरे दिन की मेरी टिकट थी, लगभग दो ढाई बजे की मेरी फ़्लाइट थी दूसरे दिन। तो मैंने रात को जो है दादर गुरुद्वारे में स्टे किया और सुबह ही नौ दस बजे मैं एयरपोर्ट पहुंच गया, क्योंकि फ़्लाइट से दो घंटा पहले हमको एयरपोर्ट पर पहुंचना होता है। तो वहाँ पर जाके मेरे को पता लगा कि मेरे साथ सात लोग और जाने वाले हैं जो बिहार और यूपी से बिलोंग करते हैं, क्योंकि एजेंट के ऑफिस में मुझको एक लड़का मिला था जो वहाँ पर काम करता था, वो ही सात लड़कों को लेकर वहाँ आया था। तो दोस्तों जैसे तैसे करके हम सब लोग जद्दा एयरपोर्ट पहुँचे, क्योंकि हमारी कंपनी जद्दा की थी और जिस फ़्लाइट में मैं गया था उस फ़्लाइट में लगभग 80% 90% लोग उम्रा वाले थे, हज वाले थे, जो वाइट कलर के कपड़े पहन के जाते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हमको उतारा गया और एयरपोर्ट पर पहुंचते सार ही नए लोगों को अलग कर दिया गया जो Saudi arab में पहली बार आए हैं और जो दूसरी या तीसरी बार आए हैं उनको अलग कर दिया गया। दोस्तों जो हमारी फ़्लाइट थी वो रात लगभग साढ़े आठ बजे Saudi arab जद्दा में उतरी थी और हमको बाहर निकलते निकलते जो है डेढ़ बज गया। चार पाँच घंटे हमको लाइन में ही लगना पड़ा, क्योंकि जब आप पहली बार Saudi arab जाओगे आपके फिंगर्स होंगे, आपकी आई की स्कैनिंग की जाएगी, आपको फ़ोटो खींची जाएगी और उसके बाद आप Saudi arab में कोई भी डॉक्यूमेंट बनाएं, लाइसेंस बनाएं, आपकी आईडी बनेगी, कुछ भी बनेगी, उसमें वही फ़ोटो आएगी, वही इन्फॉर्मेशन आएगी जो आपने अपने एयरपोर्ट पे दी है। तो दोस्तों इस प्रोसेस में बहुत ही ज़्यादा टाइम लगता है और मुझको एजेंट ने एक नंबर दिया था जो कंपनी के सुपरवाइज़र का नंबर था कि आप जब अपना सब कुछ करवा के एयरपोर्ट से बाहर निकलोगे तो आपको सुपरवाइज़र को फ़ोन करना है। लेकिन दोस्तों उस कंपनी में मेरा कज़न था, वो कज़न मेरे को लेने आया हुआ था। जैसे ही मैं बाहर निकला फिर हमने वहाँ से टैक्सी करी। टैक्सी करने के बाद हम लोग कंपनी में पहुँच गए। दोस्तों जब हम एयरपोर्ट से बाहर निकले तब तो बहुत ही खूबसूरत नज़ारा था, अच्छी अच्छी बिल्डिंग थी, बहुत चौड़ी चौड़ी और क्लीन सड़कें थी। लेकिन जब मैं अपनी कंपनी के पास पहुंचा लगभग साठ सत्तर किलोमीटर आगे जाने के बाद, तो सुनसान इलाका, रेत, कचरा, इस तरीके का मतलब वहाँ पर माहौल दिखा। तो मुझको फील ये हुआ कि यार मैं कहाँ फंस गया हूँ आके, अब मैं क्या करूँगा। तो दोस्तों ये सबके साथ होता है, जब भी आप नई जगह पर जाते हो तो आपको थोड़ा उसमें अटपटापन या अजीब या ओपरापन लगता ही लगता है। दोस्तों उसके बाद रात को मुझे बिस्तर वगैरह सब मिल गया, मैं सो गया। सुबह उठा, सुबह उठने के बाद इधर उधर घूमता रहा, क्योंकि जब मैं Saudi arab जाने के लिए मुंबई एयरपोर्ट पर पहुंचा तो बहुत सारे लोगों ने मेरे को डरा दिया कि तुम गलत जगह फंस गए हो, Saudi arab जा रहे हैं, वहाँ के कानून ऐसे हैं, वैसे हैं, ये हैं, वो हैं। और Saudi arab का जब मैंने पासपोर्ट लगाया था Saudi arab के लिए अपने एजेंट के पास, तो मेरे घर वाले भी इसी तरीके से डर रहे थे। तो जैसे तैसे हिम्मत करके हम लोग आ तो गए थे, लेकिन अब डर तो होता है ना मन में, सबके मन में डर होता है, क्योंकि जो जितने भी गैर मुस्लिम हैं उनको नहीं पता होता है, उन्होंने जो न्यूज़ में या जो भी र्यूमर्स सुने होते हैं वो उस पर ज़्यादा विश्वास करते हैं कि कहीं हमारे साथ ऐसा ना हो जाए। तो दोस्तों जैसे तैसे दूसरे तीसरे दिन कंपनी का आदमी आया, वो हमको मेडिकल करवाने ले गया। दोस्तों जैसा गमका में मेडिकल होता है उतना ज़्यादा जो है मेडिकल नहीं होता है। वहाँ पे आपका ब्लड टेस्ट किया जाता है और आपका यूरिन टेस्ट किया जाता है बस, और हाथ के हाथ रिपोर्ट आ जाती है। उसके बाद हमारी आईडी एक महीने के अंदर बन गई थी। तब तक हमको कंपनी ने क्या किया कि जब हमें आए हुए सात आठ दिन हो गए थे, हमारी कंपनी का सुपरवाइज़र आया और उसने हमें एक पुरानी गाड़ी दी कि आप कंपनी के अंदर अंदर इसको रिवर्स करने की प्रैक्टिस करो। तो दोस्तों मेरे को तो लगभग रिवर्स करना आता ही था। तो जो लोग यूपी बिहार से थे उनमें से कुछ लोग ड्राइवर्स थे जो मुंबई में कंटेनर्स का काम करते थे, लेकिन कुछ लोग ऐसे थे जिनको गेयर भी नहीं लगाना आता था। तो दोस्तों इस तरीके से एक डेढ़ महीना हमारी जो है ट्रेनिंग हुई। उसके बाद धीरे धीरे हमने गाड़ी चलाना स्टार्ट किया, लेकिन हमारा जो लाइसेंस है थोड़ा लेट बना। लगभग तीन महीने बाद हमने अपना लाइसेंस अप्लाई करा, क्योंकि हमारी कंपनी लोकल काम करती थी और हम कहीं ज़्यादा दूर आते जाते नहीं थे।
और हम क्या करते थे कि ट्रेनिंग करते करते कभी कभी लोकल जो गाड़ी जा रही है उसके साथ जाकर लोकेशन वगैरह भी देख लेते थे। दोस्तों आपको भी यही करना है, अगर आप जब नई कंपनी में आए तो पुराने driver के साथ अगर वो लोकल जा रहा है और आपकी इकामा बन चुका है, अभी लाइसेंस नहीं बना है, तो आप उसके साथ जाएं, क्योंकि आपको बहुत सारा फ़ायदा होगा जाने का। एक तो आपको ट्रैफिक रूल का पता लगेगा और उधर जो स्टेयरिंग है वो इंडिया की अपेक्षा दूसरी तरफ है और सड़क पे भी दूसरी तरफ चला जाता है, तो आपको बहुत सारे आइडियाज़ मिलेंगे driver के साथ जाने के लिए। तो आपको जाना है और अपना हाथ भी साफ़ करना है। कई कंपनी होती हैं जो ट्रेनिंग नहीं देती हैं, तो आप किसी driver के साथ दोस्ती यारी बनाएं और उसके साथ जाएं और उसके साथ अपना हाथ आप साफ़ कर सकते हैं। फिर हमारा जो है तीन महीने बाद लाइसेंस बन गया। अगर मेरा लाइसेंस किस तरीके से बना या नए लोगों को किस तरीके से लाइसेंस बनवाना है, अगर उसके ऊपर आपको वीडियो चाहिए तो आप मुझे कमेंट में बताओ, मैं उसके ऊपर भी वीडियो बना दूंगा। जब आपका लाइसेंस भी आ जाता है तो आपको गाड़ी मिल ही जाती है, लगभग पहले भी मिल जाती है कई लोगों को। तो उसके बाद सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या आती है कि लोकेशन, अगर हमको कहीं पर भेजा जाएगा हम कैसे जाएं। ट्रैफिक रूल की प्रॉब्लम आती है कि ट्रैफिक के क्या क्या रूल है। अगर हम इंडिया या पाकिस्तान या बांग्ला इधर की बात करें तो इतने ज़्यादा ट्रैफिक रूल फॉलो नहीं करते हम लोग, क्योंकि इधर इतने जो रूल्स हैं उनके ऊपर कोई ध्यान भी नहीं देता है। लेकिन वहाँ पर हमको एक एक रूल फॉलो करना पड़ता है, क्योंकि जगह जगह कैमरे लगे हैं शहरों में। अगर पुलिस वाले के सामने कोई गलती कर दी तो वो भी चालान दे सकता है। कहाँ पर नो एंट्री है, कहाँ पर बड़ी गाड़ी नहीं जाती है, कितने बजे से कितने बजे तक आना जाना है, तो ये भी नहीं पता होता है। तो ये भी धीरे धीरे हमको पता लगता है। तो दोस्तों अगर बात करें हम लोकेशन कैसे पता चलती है, जब भी आप पहली बार गाड़ी लोगे या जब भी शुरू में चलोगे तो आपके साथ किसी पुराने driver को साथ में भेजा जाएगा। उसके बाद जब आप थोड़ा बाहर निकलोगे आपको पता लग जाएगा, या पुराने driver या कंपनी वाले जब भी आपको कोई ट्रिप देंगे वो बोलेंगे भाई इस सड़क पर इतने बजे से इतने बजे तक मत जाना जिस ट्रिप के लिए आप जा रहे हो। तो धीरे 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 आपको ऐसे बताते रहेंगे तो एक डेढ़ महीने में आपको सब पता लग जाएगा, आपका डेट भी खुल जाएगा। फिर आपकी कंपनी आपको लोकेशन देगी व्हाट्सएप पर, आप उस लोकेशन को ओपन करके बड़े आराम से पहुंच सकते हैं, क्योंकि Saudi arab में जो है इतना ट्रैफिक नहीं होता है और जो शहर में ही ज़्यादा ट्रैफिक होता है, अंदर बाहर की सड़कों पर इतना ट्रैफिक नहीं होता है। और फोर वे थ्री वे इस तरीके से वहाँ पर सड़कें होती हैं जिसमें गाड़ी चलाना बहुत ही आसान हो जाता है, बस सिर्फ आपने नियमों का पालन करना है। तो दोस्तों ये थी मेरी शुरू से लेके Saudi arab में पहुंचने तक की कहानी, और लगभग सभी लोगों के साथ ऐसा ही होता है। जब भी आप काम लगाएं, कंपनी में काम लगाएं, ट्रांसपोर्ट कंपनी में काम लगाएं, बहुत सारे लोग आपको मिलेंगे जो आपको कहेंगे ऐसा है वैसा है, मतलब आपको डिमोटिवेट करेंगे। क्योंकि जब नया नया आदमी Saudi arab में आता है तो वहाँ पर बहुत सारे देशों के लोग होते हैं, इंडिया के भी, पाकिस्तान के भी, नेपाल के भी। उसमें से कुछ लोग तो अच्छे होते हैं कुछ, लेकिन कुछ से ज़्यादा लोग जो होते हैं वो सिर्फ डीमोटिवेट करते हैं, यानी साथ नहीं देते हैं आपको, सब चीज़ें ऐसे बताएंगे कि आप डर जाओगे। तो दोस्तों आपने डरना बिल्कुल भी नहीं है, आपने अपने ऊपर विश्वास रखना है। आपने सबसे पहले Saudi arab पहुंचने के बाद वहाँ पर ड्राइविंग रूल सीखने हैं, वो कैसे आप सीखेंगे?
आपका जब इकामा बन जाए, अभी लाइसेंस नहीं बना है, आपको गाड़ी मिल गई ठीक है, नहीं मिली तो पुराने driver के साथ जाएँ आप। अगर वो लॉन्ग रूट पे जाते हैं, आपको नहीं लेके जाते हैं, तो जब वो अपना खाने पीने का सामान लेने जाते हैं गाड़ी में, उस समय उसके साथ बैठ कर जाएँ। देखें किस तरीके से गाड़ी का माहौल है, किस तरीके से फोकस करना है, किस तरीके से वो गाड़ी चला रहे हैं। तो दोस्तों मैं सबको ये कहूँगा कि भाई कोई इतना ज़्यादा मुश्किल नहीं है अगर आप सही तरीके से आते हो। और अगर आपको वीडियो में भाई कुछ समझ में नहीं आया तो भाई आप अपने भाई को मैसेज भी कर सकते हो। आप हमारा टेलीग्राम ग्रुप भी ज्वाइन कर सकते हो जिसका यूज़र नेम है Mr singh vlog. और अगर आप चैनल पर नए हो तो यार चैनल को सब्सक्राइब कर दो और इस इन्फॉर्मेशन को अधिक से अधिक लोगों के साथ आप शेयर भी कीजिए। अगली वीडियो आपको किस टॉपिक पर चाहिए ये भी आप मुझे कमेंट में बता दीजिए। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं एक अच्छी वीडियो के साथ। तब तक के लिए सत श्री अकाल, नमस्ते, आदाब।